तो अब इसे कुछ चाइम पहले यह मुझी कहने चे कुछ हफते पहले बॉबी लेशली जिस तरह से में मंडे नाइट रॉक एपिसोड में दिख रहे थे ऐसा लग रहा है कि वो टॉप गाय बन चुके और वो युनिवर्सल चैंपरशिप के पिक्चर में आने वाले हैं तो रिसेंडली कुछ ऐसा वाई जिससे कि हमें हिंट मिला है और टीज हो चुका है कि शायद बॉबी लेशली हमें देखने को मिलने वाले हैं और वहाँ पर हमें उनका कोई बड़ा रोल देखने को मिल सकता है तो यह वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाली है इसे लासक जरूर देखिए तो रिसेंडली फॉक्स न्यूस के साथ एक इंटर्वी में बॉबी लेशली काई और उन्होंने कहा यहां पर कि समर्स जीतने वाला इस सुब्स टार करोल क्या होगा यह चीज होगी लेकिन उन्होंने यहां पर कहा कि मेरे बारे में क्या मैं क्या करना हूं कि मैं डवल व्ली वापस सिर्फ ऐसी बैटने के लिए हूं और इसके बाद यहां पर बॉबी लेश्टिंग ने हिंट करना शूरू कर इंटर्वी के दौरान यह का कि वो काफी बड़ी चीज शायद कर सकते हैं समर्स्लैम में और अगर जो भी उन्होंने बाते के अपने इस इंटर्वी में यहां पर सबसे बड़ी चीज की बात करें तो उन्होंने यही कही कि क्या वो ब्रॉक लेस्टर एंड रोमन रेंज के वो रोमन रेंज और ब्रॉक लेस्टर ने के मैच में आने वाले हैं बड़ रोमन यहां पर कंफर्म तो नहीं किया लेकिन उन्होंने यहां पर पूरी तरीके से टीज कर दिया और एंड में यह भी का कि समर्स्लैम में आपको ऐसा एक्सपैक कर सकते हैं जो कि आपने स्पॉलर हमारे सामने आए और यह जुड़ा है समर्सलैम होने वाले चैंपिशिप मैच से जो कि हमें देखने को मलेगा ऐलेक्सा ब्लेस वर्सिस रॉंडर राउसी के बीच तो बार्कले सेंटर में एक ग्राफिक दिखाया गया जो कि आप देख सकते हैं समयाप की स्क्रिन के ओपर यहां पर evolution पेपर व्यू जो कि आप लोग जानते हैं वहाँ पर सारी female होंगी वहाँ पर एक match दिखाया जारा है जो कि Tris Stratus वर्सिस Alexa Bliss की बीच और अगर आप यहाँ पर Alexa Bliss को देखे तो Alexa Bliss के पास championship नहीं है और आप लोग जानते हैं यह वाला पेपर व्यू समर्स सब्सक्राइब करने के साथ उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मारे चैनल पर इसी तरह से डिपलेवी के अपडेट्स न्यूज रिमर्स और कुछ इंट्रस्टिंग बाते जानने को मिलती रहने से स्थी यूज इन माइं नेक्स वीडियो